सिक्सक एरियर जॉब्स के जो बिलर्ट वीडियो में आप सब कर स्वागत है गौवर्मेंट ओफ इंडिया रिकूट्मेंट दो हजार बाइस पर्मानेट सभी के सभी पद है अगर हम योग्यता की बात करें तो ग्रैजुएशन या मास्टर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में ग्रैजुएशन अगर आपके पास है चोकि काफी सारे पद है तो अलग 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 पद के लिए जो है यहां पर योग्यता जो है रखी गई है तो इस वीडियो में एक संपूर्ण जानकारी इस नॉटिफिकेशन के बारे में आप डिस्कस करने वाले चैनल पर पहली बारा है चैनल सस्क्राइब ने किया तो चैनल को जरूर सस्क्राइब करें ताकि ऐसी ही अपडेट आपको यहां पर मिलती रहे अच्छे यह जो नॉ प्राइन अप्लिकेशन यहां पर जो है सबसे पहली जो पढ़ है सबसे पहली जो वेकेंसी वह आपकी आठ वेकिंसी है सीनियर एड्मिनिस्रेटिव ऑफिसर गरेड टू के लिए और कहां पर यह वेकंसी है अच्छा बात करें पेश्केल सबसे पहले मैं यह एपर दिखा जा रहा है यानि कि जिसमें 56,100 रुपे आपका बेसिक सेल्ड यहां पर दिया जाएगा उसके साथ जो भी भत्ते है ऐस पर सेंट्रल गवर्मेंट एमप्लोई के अनुसार यहां पर आपको डीए टीए मिला के लगबग जो है सतर से बहातर हजार रुपे आपकी परमत यहां पर प्रारंबिक वेतन जो है आपका बनने वाला है अच्छा अन्रिजर्वड के लिए अधिक्तम 35 वर्स आयू सीमा है अगर हम इसेंसिल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपकी डिगरी आपकी होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम में ग्राजुएशन की डिगरी आपके पास होनी चाहिए साथी साथ experience जो है तीन वर्सों का यहां पर experience administration में and account work में जो है आपका यहां पर जो है अगर experience है तो आप आवे दन यहां पर कर सकते हैं desirable की बात करें तो यह mandatory नहीं होती है desirable है अगर है तो अच्छी बात है एक vacancy ए एसिस्टेंट employment officer डारेक्टरी जर्नल अफ एम्प्लाइमेंट मिनिस्ट्र अफ लेवर एन एंप्लाइमेंट में SC अनुसुची जाती के लिए एक पद है और यह suitable है और डिव्यांग जन के लिए लेकिन SNA के के वल यह reserve है डिव्यांग जन के लिए कोई भी को तीन वर्स का और SCST को पांच वर्स का यहां पर चूट प्रदान की जाती है अच्छा इसके लिए master degree in commerce और social work और social work और social welfare और एकॉनमिक्स और इस्टेटिक्स और साइकलोजी और education में आपकी master degree होना चाहिए दो वर्स का experience आपका socio-economic investigation में आपका होना चाहिए ठीक है वेकेंसी नंबर थ्री है एक वेकेंसी है फूर सब रिजिनल ठीक है लेकिन likely to continue indefinitely ठीक है तो यह जो है वैसे तो temporary पोस्ट है लेकिन indefinite period के लिए जो है यह जो है continue रहने वाली है ठीक है 45 वर्स है और essential qualification degree in ayurveda medicine आपकी होनी चाहिए ठीक है साथी साथ जो नंबर फाइफ जो वेकेंसी वो भी assistant professor ayurveda की है इसी प्रकार एसिस्टेंट प्रोफेसर ayurveda नंबर 6 वेकेंसी है यहाँ पर इस लिमिट में कुछ difference है ठीक है essential qualification वही डिग्री न आयुरवेदा आपका होना चाहिए इसी प्रकार से वेकेंसी नंबर 7 भी assistant professor की आयुरवेदा में ठीक है closing date की बात करें आवेदन ओनलाइन करना है कब तक करना है दसवरी 2022 तक आप यहाँ पर ओनलाइन आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं अच्छा यहाँ पर अगर हम बात करें प्रोबिशन पीरियर्ड आपका as per government rule होगा कोई भी candidate चाहिए किसी भी स्टेट से है आवेदन यहाँ पर कर सकता है अच्छा यहाँ पर जो है किस प्रकार से जो है आपका selection यहाँ पर होगा तो यहाँ पर दिया गया है the category wise minimum level of suitability in interview ठीक है अगर यहाँ पर interview या जो अगर written test होगा तो उसका यहाँ पर update नहीं दी गई है हो सकता है कि बाद में जो है site पर update की जाए तो official website का link में description box में डाल दूगा आप अगर जो है आवेदन करना चाहें तो definitely आप जो इसकी update ले application पी काफी nominal है 25 रुपे है लेकिन अनुसुची जाती जन जाती दिव्यांग जन और महिला अभ्यारती चाहे किसी भी category की है कोई फीस यहाँ पर नहीं है ठीक है तो यहाँ पर जो है अगर आप आवी दिन करना चाहते है तो official जो website है उसका link में description box में डाल दूगा वहाँ प आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो चलिए वीडियो को लाइक करें जाद जाद शेयर करें